जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल student point VD में। तो I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो हम जीके का crash course कर रहे हैं और हमने अभी polity पढ़ना स्टार्ट किया है और आज हमारा डे नंबर थ्री है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं fundamental rights के बारे में, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। मैं इस टॉपिक से आपको हमेशा ही क्वेश्चन आएगा आएगा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी एग्जाम दोगे fundamental right से आपको कोई चैप्टर क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। आप किसी भी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे fundamental rights हमने लिए कहाँ से दोस्तों। तो fundamental rights हमने कहाँ से लिए? ये लिए हमने यूएसए के बिल ऑफ राइट्स से। मतलब कहाँ से लिए हमने? पहले तो यूएसए से लिए है, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से हमने fundamental rights ले रखे हैं, ठीक है। और यूएसए में दोस्तों एक बुक है बिल ऑफ राइट्स, ठीक है, वहाँ से हमने इससे ये fundamental rights कॉपी किए हैं, ठीक है। दोस्तों ये हमारे पार्ट थ्री में आया है। कौन से पार्ट थ्री में? ये दोस्तों हमारे पास पार्ट थ्री में। और कितने नंबर आर्टिकल कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों? ये आर्टिकल बारह से लेके पैंतीस तक है, ठीक है दोस्तों। इससे पहले हमने पार्ट टू पढ़ा था। पार्ट टू दोस्तों कहाँ से कहाँ तक था? पार्ट टू में आर्टिकल थे हमारे पास पाँच से लेके ग्यारह तक, ठीक है। ये पार्ट टू में थे। पार्ट थ्री में दोस्तों कहाँ से आर्टिकल शुरू? बारह से लेके पैंतीस तक। तो fundamental rights कहाँ से शुरू होते हैं? ट्वेल्व, आर्टिकल नंबर ट्वेल्व से शुरू होते हैं और कहाँ तक शुरू खत्म होते हैं दोस्तों? आर्टिकल नंबर थर्टी फाइव तक खत्म होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसमें दोस्तों हम fundamental rights को हम मैग्ना कार्ट ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। मैग्ना कार्ट का मतलब है ये कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। सबसे इम्पोर्टेंट दोस्तों ये ना जस्टिबल इन नेचर होते हैं, ठीक है। इस fundamental rights का अगर हमारा कोई भी हनन करता है या कोई भी हमारे साथ fundamental rights से छेड़खानी करता है तो हम डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं दोस्तों। ये पावर है हमारे पास fundamental rights की, ठीक है। इससे और भी दोस्तों अगर कोई अगर कोई भी चीज़ हमारे पास fundamental rights में नहीं आती तो हम कहाँ जाते हैं दोस्तों? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाते हैं, ठीक है, अ, हमारे सिविल कोर्ट जाते हैं, ठीक है। पर जब भी हमारे fundamental rights अगर हमारा कोई भी हनन होता है, fundamental rights हमारा कोई भी छीनता है, तो हम डायरेक्ट कहाँ जा सकते हैं दोस्तों? सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। इसलिए यह क्या है दोस्तों, डायरेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे पास forty fourth amendment, forty fourth amendment nineteen seventy eight में दोस्तों हमारे पास सेवन fundamental rights थे, ठीक है, इससे पहले। और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 के बाद दोस्तों हमारे पास सिक्स fundamental rights रह गए, ठीक है। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कौन कौन से हमारे पास ये थे आर्टिकल्स जो हमारे fundamental rights में आए आते हैं। तो I hope आपने सुने भी होंगे, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों हमारे पास राइट टू इक्वालिटी, सबसे पहला आर्टिकल कौन सा हमारे पास? राइट टू इक्वालिटी है। ये दोस्तों कहाँ से कहाँ से शुरू होता है हमारे पास? चौदह से लेके अठारह तक शुरू होता है दोस्तों। ये इसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक शुरू होता है हमारे पास? चौदह से लेके अठारह तक, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राइट टू इक्वालिटी कहाँ से शुरू होता है? चौदह से लेके अठारह तक शुरू होता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास राइट टू फ्रीडम, ये आर्टिकल नंबर उन्नीस से लेके बाईस तक होता है, ठीक है। राइट टू फ्रीडम कहाँ से कहाँ तक है? उन्नीस, आर्टिकल नंबर उन्नीस से लेके और बाईस तक। ये दोस्तों जो मैंने यहाँ पे लिखा ये आर्टिकल्स लिखे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो लिखे मैंने ये क्या है? आर्टिकल्स है। जैसे चौदह से अठारह लिखा, ये क्या है दोस्तों? आर्टिकल। राइट टू इक्वलिटी कहाँ से स्टार्ट होता है? आर्टिकल नंबर फोर्टीन से लेके आर्टिकल नंबर एटीन तक। राइट टू फ्रीडम कहाँ से शुरू होता है दोस्तों? आर्टिकल नंबर नाइनटीन से लेके आर्टिकल नंबर ट्वेंटी टू तक। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन कहाँ से शुरू होता है दोस्तों? तेईस से लेके शुरू होता है और चौबीस तक, ठीक है। तेईस चौबीस दो ही आर्टिकल इसमें आते हैं। Right to freedom of religion कहाँ से शुरू होता है दोस्तों? पच्चीस से लेके शुरू होता है, अट्ठाईस तक शुरू होता है। culture and educational right दोस्तों उनतीस से शुरू होता है, तीस तक होता है, ठीक है। दो ही आर्टिकल इसके अंदर भी। और राइट टू प्रॉपर्टी दोस्तों इकतीसवां आर्टिकल है। और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज कौन सा आर्टिकल है? बत्तीसवां आर्टिकल है, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारे पास सेवन fundamental rights थे, पर अब इसमें दोस्तों हमारे पास कितने fundamental rights रह गए? हमारे पास सिक्स fundamental rights रह गए, ठीक है। राइट टू प्रॉपर्टी जो आर्टिकल नंबर थर्टी वन है, ये क्या हो गया दोस्तों? कट हो गया है, ठीक है। तो हम मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर हमारे कुछ भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कट करना हो, ऐड करना हो, तो क्या करना पड़ता है दोस्तों? हमारे पास संशोधन करने पड़ते हैं, अमेंडमेंट करनी पड़ती है। तो जो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट थी 1978 में हुई थी दोस्तों, इस अमेंडमेंट में दोस्तों राइट टू प्रॉपर्टी को क्या कर दिया था? डिलीट कर दिया था, ठीक है। पहले दोस्तों आर्टिकल नंबर इकतीस में था, अब ये किसमें कर दिया? आर्टिकल नंबर तीन सौ ए में कर दिया और पार्ट नंबर बारह बी में कर दिया, ठीक है। अब दोस्तों ये लीगल राइट्स बना दिया है, ठीक है। आपको इतना डीप जाने की ज़रूरत नहीं, आपको इतना पता होना चाहिए कि हमारे सिक्स fundamental rights है और कौन कौन से और कौन कौन से आर्टिकल के अंदर ये आते हैं, ठीक है। और आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी अमेंडमेंट में राइट टू प्रॉपर्टी काटा था। Fourteen forty fourth amendment nineteen seventy eight में ये काटा था। किसकी गवर्नमेंट थी उस टाइम दोस्तों? मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट थी, ठीक है। और इसमें दोस्तों इम्पोर्टेंट और कुछ है नहीं। हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं राइट टू इक्वलिटी के बारे में। राइट टू इक्वलिटी कहाँ से शुरू होती है दोस्तों? आर्टिकल नंबर फोर्टीन से लेके आर्टिकल नंबर एटीन तक ये शुरू होती है, ठीक है। तो फोर्टीन आर्टिकल कौन सा दोस्तों हमारे पास? फोर्टीन आर्टिकल हमारा equality before law, equality protection law, ठीक है। ये दोस्तों आपको इतना इंपॉर्टेंट नहीं है शायद HPTET के पॉइंट ऑफ व्यू से, पर और एग्जाम में ये आ जाता है, ठीक है। तो इसमें मैं ज़्यादा डीप नहीं घुसूँगा, ठीक है। तो इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वलिटी प्रोटेक्शन लॉ कौन से आर्टिकल नंबर में? फोर्टीन आर्टिकल में, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास दोस्तों fifteen prohibition of discrimination on certain grounds, ठीक है। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट आर्टिकल है कि किसी के मतलब सर्टेन जो प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन किसी के साथ नहीं होना चाहिए, जैसे किसके बेस पे दोस्तों? रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और बर्थ ऑफ प्लेस के बेस में कभी भी किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो कौन सा आर्टिकल बताता है हमारे को? आर्टिकल नंबर पंद्रह बताता है, ठीक है।
नेक्स्ट आपके पास दोस्तों इसमें equality of opportunity in public employment, आप कोई भी टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है, आपके लिए पास अपॉर्चुनिटी हर एक टेस्ट भरने की, हर एक टेस्ट देने की, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों कि आप क्या बोलते हैं, अगर आपने एम बी बी एस कर रही है तो अगर आपने दोस्तों आर्ट्स पढ़ा तो आप एम बी बी एस का टेस्ट दे सकते हो, ऐसा दोस्तों पॉसिबल नहीं है। पर आपको अपॉर्चुनिटी, अगर आपने साइंस पढ़ी है तो आप एम बी बी एस का टेस्ट दे सकते हो, आपको कोई रोकेगा नहीं कि आप, आ, आप छोटी कास्ट से हो या बड़ी कास्ट से हो या आप बैकवर्ड एरिया से आते हो, आप टेस्ट नहीं दे सकते। तो ऐसा दोस्तों हमारे पास कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 16 बोलता है इक्वलिटी सबको, equality of opportunity in public employment, public employment के लिए सबको क्या है, बराबर इक्वलिटी है, ठीक है दोस्तों। इन सब के दोस्तों एक एक्सेप्शनल भी, जैसे residence, reservation of opponent of post in backward classes, religion educator, ठीक है दोस्तों। अगर मान लो ऐसा थोड़ी कि आप टीचर बी एड कर लिए, आपको संस्कृत की नॉलेज नहीं और आपको संस्कृत का टीचर बना दो, तो ऐसा भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 16 क्या बोलता है, equality of opportunity in public employment. Next है आपका दोस्तों अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पेपर में भी पूछ सकते हैं, ठीक है। छुआछूत को दोस्तों कौन से आर्टिकल में ख़त्म किया, ये कि आर्टिकल नंबर 17 में ख़त्म किया है, ठीक है। अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी दोस्तों कौन से आर्टिकल नंबर है, 17 में, ठीक है। अबॉलिशन, अबॉलिट कर दिया था अनटचेबिलिटी को, छुआछूत को क्या कर दिया था, ख़त्म कर दिया था। कौन से आर्टिकल के अंदर है दोस्तों, सेवनटीन्थ आर्टिकल के अंदर है दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका दोस्तों आपके अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स, ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भी आर्टिकल टाइटल्स ख़त्म कर दिए गए थे दोस्तों, जैसे राजे रजवाड़े अपने साथ टाइटल लगाते थे पीछे, ठीक है, राजा लगाते थे, वो भी दोस्तों क्या कर दिया, ख़त्म कर दिया। सिर्फ वही वाले टाइटल हम लगा सकते हैं जिसको दोस्तों नेशनल कोई अवार्ड मिला हो, जैसे भारत रत्न हो गया, पद्म विभूषण हो गया, पद्म भूषण हो गया, ठीक है, या पद्मश्री हो गया, ऐसे अवार्ड हम अपने टाइटल्स के अपने नाम के पीछे लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये भी दोस्तों किसने आर्टिकल नंबर 18 में ये सब चीज़ें हैं, ठीक है, ख़त्म कर दिया था और टाइटल्स ख़त्म कर दिए, राजे रजवाड़े जैसे, ठीक है, सेनापति, ये सारे टाइटल्स क्या कर दिए दोस्तों, ख़त्म कर दिए थे। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास प्रोटेक्शन। अब दोस्तों हमारे पास क्या चला, राइट टू फ्रीडम के बारे में हम पढ़ेंगे। किसके बारे में, राइट टू फ्रीडम के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। राइट टू फ्रीडम दोस्तों कहाँ से कहाँ तक है, राइट टू फ्रीडम मैंने अब शुरू में बताई थी, राइट टू फ्रीडम कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों, 19 से लेके 22 तक, मतलब आर्टिकल नंबर 19 से लेके 22 तक हमारे पास राइट टू फ्रीडम आती है, ठीक है दोस्तों। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले आता है आर्टिकल नंबर 19। आर्टिकल 19, आर्टिकल नंबर 19 में क्या है, protection of six rights. Six rights की हम प्रोटेक्शन करते हैं, ठीक है। जैसे दोस्तों हमारे सिक्स राइट्स कौन कौन से हो गए, स्पीच हो गया, ठीक है, आपका एक्सप्रेशन हो गया, ठीक है, ये सारे किस में आते हैं, सिक्स राइट्स में आते हैं।
तो दोस्तों ये हमारे पास सिक्स राइट्स में आते हैं। सिक्स राइट्स जैसे कि प्रोटेक्शन ऑफ सिक्स राइट्स, मतलब आप कहाँ जैसे पहला दोस्तों इसमें कि स्पीच एंड एक्सप्रेशन, आपको बोलने का अधिकार है, ठीक है, आपको एक्सप्रेस करने का अधिकार है। पहला आ जाता है दोस्तों इसमें स्पीच एंड एक्सप्रेशन, ठीक है, इसमें आपको बोलने का अधिकार है, ठीक है, आपको एक्सप्रेस करने का अधिकार है। सिक्स राइट्स में पहला ये था। दूसरा दोस्तों इसमें आ जाता है असेंबल होने का, ठीक है, दूसरा क्या आ जाता है इसमें असेंबल होने का, आप कहीं भी एक साथ इकट्ठा हो सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों सेकंड राइट्स हो गया। थर्ड आ जाता है आपका दोस्तों एसोसिएशन, आप कोई भी एसोसिएशन बना सकते हैं, ठीक है, कोऑपरेटिव बना सकते हैं, ठीक है, आप उन, कोई भी संस्था बना सकते हैं, ठीक है। चौथा आ जाता है दोस्तों कि मूवमेंट, आप कोई भी मूवमेंट चला सकते हैं कि आप जैसे दोस्तों मूवमेंट नहीं चला रखते कि बीजेपी के खिलाफ मूवमेंट चला दिया, कांग्रेस के खिलाफ मूवमेंट चला दिया, किसी भी दोस्तों प्रदर्शन करते तो इसमें किस में आ जाता है, सिक्स राइट्स के अंदर आ सकता है, आप प्रदर्शन कर सकते हैं। रेजिडेंस आप कहीं भी रह सकते हैं दोस्तों, ठीक है, रेजिडेंस के लिए भी आपको कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। प्रोफेशन, आप कोई भी प्रोफेशन ऑक्यूपाई कर सकते हैं, ठीक है, आप कोई भी प्रोफेशन कर सकते हैं, आपको ये नहीं बोलेगा कि आप डॉक्टर नहीं बन सकते, आप इंजीनियर नहीं बन सकते, आप टीचर नहीं बन सकते, ठीक है। ये सारी चीज़ें दोस्तों किस में आती है हमारे पास, राइट टू फ्रीडम में आती है, ठीक है, राइट टू फ्रीडम में आती है, ठीक है। राइट टू फ्रीडम कहाँ से कहाँ से शुरू होता है दोस्तों, आर्टिकल नंबर 19 से शुरू होता है, कहाँ तक शुरू होता है, 22 तक शुरू होता है, ठीक है। तो आर्टिकल 19 में हमारे पास ये सारी चीज़ें आती है, ठीक है। इसमें दोस्तों एक अमेंडमेंट हुई है हमारे पास, ठीक है, जिसको बोलते हैं नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट 2011, ठीक है। कब, कौन सी अमेंडमेंट दोस्तों, नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट 2011। इसमें दोस्तों कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को भी हमने जोड़ा था, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो ये, ये भी इम्पोर्टेंट इसमें protection, protection of six rights में। नेक्स्ट आपके पास आर्टिकल नंबर 20, ठीक है, protection in respect of conviction for offence, ठीक है। इसका मतलब दोस्तों कि अगर आपने कोई अपराध किया हुआ है तो उसके लिए भी आपका हमारा fundamental rights क्या बोलते हैं, आपको प्रोटेक्ट करता है, जैसे कि no ex post facto law, ठीक है, no double jeopardy, no self incrimination, ठीक है। ये सारी चीज़ें दोस्तों इसके अंदर आती है, तो ये ज़्यादा डीप हो जाएगा, तो इतना हम जाएंगे नहीं hptet के लिए। ये भी दोस्तों इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके hptet के लिए। नेक्स्ट आपका protection of life and personal liberty, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 21 दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इससे क्वेश्चन आने के चांस रहते हैं। तो protection of life and personal liberty, आपकी अपनी पर्सनल लाइफ और लिबर्टी से जो भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं, जैसे राइट टू हेल्थ वगैरह, वो सारी चीज़ें किसमें आती है, आर्टिकल नंबर 21 में आती है, ठीक है। 21 ए दोस्तों आपके लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों 21 ए, क्योंकि हमारे एजुकेशन से रिलेटेड है और हमारा जो hptet होता है वो भी एजुकेशन से रिलेटेड होता है, तो इससे क्वेश्चन बनने के चांस रहते ही रहते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 21 में हमें बताया गया कि राइट टू एजुकेशन, ठीक है, हमारे एजुकेशन के बात हुई थी दोस्तों, तो ये कब हुई थी, एट्टी सिक्स अमेंडमेंट, ये याद रखना दोस्तों, एट्टी सिक्स।
अमेंडमेंट 2002 में, ठीक है। एट्टी सिक्स अमेंडमेंट 2002 जो थी, मतलब संशोधन किया गया था एट्टी सिक्स अमेंडमेंट में, ठीक है। तो उसने बोला था कि free and compulsory education to all the children of the age of six and fourteen, मतलब छः से चौदह साल वाले बच्चों को हम फ्री और कंपल्सरी एजुकेशन देंगे। तो ये कौन से आर्टिकल में बोला था? ये बोला था 21 ए में। ये भी ध्यान रखना दोस्तों, ए ए ये जो ए ए और बी सी लगे होते हैं, ये क्या होते हैं दोस्तों? क्लॉज होते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 21 तो हमारा protection of life and personal liberty के बारे में, पर आर्टिकल नंबर 21 ए हमारे राइट टू एजुकेशन में, तो राइट टू एजुकेशन में दोस्तों हमारा fundamental rights में आता है, ठीक है। तो एट्टी सिक्स अमेंडमेंट 2002 में ये ऐड किया गया था कि फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन देंगे हम 6 से 14 साल वाले बच्चों को, मतलब एलिमेंट्री एजुकेशन क्या होनी चाहिए? फ्री होनी चाहिए। आप देखते होंगे दोस्तों सरकारी स्कूलों में छः से चौदह साल के बच्चों को दोस्तों ड्रेस भी फ्री मिलती है, किताबें उनको फ्री मिलती है, खाना उनको फ्री मिलता है, ठीक है। इस फ्री एंड कंपल्सरी का मतलब यही है दोस्तों, ठीक है। उनको पूरे तरीके से हम फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करवाते हैं छः से चौदह साल तक के बच्चों को। यही दोस्तों हमारे पास फंडामेंटल ड्यूटीज़ अभी हम आगे पढ़ेंगे, उसमें भी दोस्तों ये ऐड किया गया था, ठीक है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी ये ऐड किया गया है कि फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों यही हमारा डायरेक्टिव प्रिंसिपल में भी डीपीएसपी जो कि हमारा अगला टॉपिक रहने वाला है, उसमें भी दोस्तों आर्टिकल नंबर 45 में ये जोड़ा गया था कि फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन हम देंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये लागू कब हुआ था? ये लागू हुआ था एक अप्रैल 2010 को, ठीक है। वैसे ये बना तो कब दिया गया था? 2002 में बना दिया गया था, ठीक है, एट्टी सिक्स अमेंडमेंट में। पर लागू दोस्तों कब किया गया? ये किया गया एक अप्रैल 2010 में। दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है, ग्यारह लिख दिया मैंने, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। कब ये लागू हुआ है? ये हुआ एक अप्रैल 2010 को, ये क्या हुआ है? लागू हुआ है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की तरफ, protection against arrest and detention. तो ये भी दोस्तों इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको भी आपको छोड़ देना चाहिए, ठीक है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, अगला क्या था दोस्तों हमारे पास? हमारे छः fundamental rights से दो हमने कंप्लीट कर लिए। थर्ड fundamental rights क्या था हमारा दोस्तों? थर्ड fundamental rights था हमारा राइट, आर टी लिख लेता हूँ उसको मैं, right against A G dot, ठीक है, right against exploitation, E X P L O I T A T I O N, ठीक है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, किसके कोई भी एक्सप्लॉइट आपके को नहीं करे, तो ये कि आर्टिकल नंबर किसमें बताया गया है? ट्वेंटी थ्री में बताया गया है, ठीक है। तो इसके अंदर दोस्तों दो आर्टिकल नंबर थे, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में दो आर्टिकल थे। आर्टिकल नंबर ट्वेंटी थ्री से शुरू होता था, आर्टिकल नंबर ट्वेंटी थ्री से शुरू होता था और ट्वेंटी फोर तक, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर ट्वेंटी थ्री बोलता है कि prohibition of traffic in human being and force, ठीक है।
आपको कोई भी आपके साथ ट्रैफिक ह्यूमन बीइंग की कोई बेच, मतलब आप ऐसा नहीं कर सकते कि किसी इंसान या लड़की को आप बेचना शुरू कर दो, ठीक है। ये दोस्तों कौन से आर्टिकल में बोला है, ये आर्टिकल नंबर 23 में बोला है, ठीक है। ह्यूमन बीइंग की कभी भी ट्रैफिक नहीं हो सकती, ठीक है। ये आर्टिकल नंबर 23 में बोला। और आर्टिकल नंबर 24 में बोला गया कि prohibition of employment of children in factories, मतलब 14 साल तक के बच्चे फैक्ट्रीज में काम नहीं कर सकते, तो इसके लिए कुछ लॉ बनाए गए। तो ये कौन से आर्टिकल में बोला, ट्वेंटी फोर्थ आर्टिकल में बोला गया है। और दोस्तों ये सारे हमारे क्या है, fundamental rights है, ये सारे क्या हमारे fundamental rights है, जिसके लिए आप डायरेक्ट कहाँ जा सकते हैं, हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। ये इसमें एक खास बात है। और जितने भी दोस्तों जो हमारे fundamental rights नहीं है, आपको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पहले केस करना पड़ेगा, फिर दोस्तों आप हाई कोर्ट में केस करोगे, फिर आप सुप्रीम कोर्ट में जाओगे। पर इसके लिए आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो अगर आपका कोई भी fundamental rights का हनन करता है, ठीक है, छेड़खाव कर, छे, छेड़खानी करता है कोई भी fundamental rights से, तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। तो prohibition of employment in children in factories का मतलब है कि कोई भी अगर आपको बच्चा दिखाई दे कि चौदह साल से बच्चा या पंद्रह साल सोलह साल से छोटा बच्चा अगर फैक्ट्रीज में काम कर रहा है तो आप डायरेक्ट उस पर केस कर सकते हो जो भी उससे काम करवा रहा है, और आप उसके लिए डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो दोस्तों, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप पुलिस के पास कंप्लेंट करो या आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाओ, हाई कोर्ट जाओ, आप डायरेक्ट उसके लिए कहाँ जा सकते हो, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो अगर आपको कोई भी लड़का ऐसे फैक्ट्रीज में काम करता पाया गया। तो ये दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास कि हाँ दोस्तों, यहाँ दोस्तों छः चौदह साल से पहले बच्चों को कोई काम नहीं करवा सकता, चौदह से अठारह साल के बच्चों से कोई भी लेबर्स वाला काम नहीं करवा सकते, ठीक है। आर्टिकल नंबर दोस्तों ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ये कहाँ से right to freedom of religion था, ठीक। इसके अंदर कितने आर्टिकल आते हैं दोस्तों, तीन आते हैं, पच्चीस से लेके अट्ठाईस तक, चार आते हैं दोस्तों, पच्चीस आता है, छब्बीस आता है, सताईस आता है, अट्ठाईस आता है। तो इतना दोस्तों ये इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। आपको इतना पता होना चाहिए कि right to freedom of religion दोस्तों कहाँ से कहाँ तक आता है, पच्चीस से लेके अट्ठाईस तक आता है, ठीक है। पच्चीस, छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस, चार इसमें आर्टिकल आते हैं, ठीक है। कल्चर एंड एजुकेशन राइट्स दोस्तों ये भी इसके अंदर भी दोस्तों दो, दो हमारे आर्टिकल आते हैं, उनतीस और तीस, ठीक है। तो ये भी दोस्तों इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। आर्टिकल नंबर इकतीस, आर्टिकल नंबर इकतीस क्या था, राइट टू प्रॉपर्टी था, वो जो वो हमारा खत्म हो गया, ठीक है। Right to to forty, right to property को खत्म कर दिया, कौन सी अमेंडमेंट में, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट, कौन सी में दोस्तों, नाइनटीन सेवेंटी। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना, ठीक है। कौन सी अमेंडमेंट में इसको ख़त्म किया है, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट की फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। नेक्स्ट है आपका लास्ट आर्टिकल, ये दोस्तों very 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 important, very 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 important मैं इसको बोलता हूँ, ठीक है। ये आर्टिकल क्या है हमारा, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ठीक है, आर्टिकल नंबर थर्टी टू, ठीक है।
तो ये आर्टिकल बोलता है हमारा कि अगर आपके साथ कभी भी छेड़खानी हो, ठीक है, तो आप डायरेक्ट कहाँ जा सकते हो, आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। तो दोस्तों इस आर्टिकल के अंदर आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ के अंदर, ठीक है। ये सबसे इम्पोर्टेंट हमारा आर्टिकल है। इसको दोस्तों हमारा हार्ट एंड सोल भी कहा गया है, heart and soul of constitution भी कहा गया है, ठीक है, दिल और आत्मा, ठीक है, heart and soul of constitution भी कहा गया है। ये किसने कहा था दोस्तों? डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था। किस आर्टिकल को कहा था दोस्तों? आर्टिकल नंबर 32 को कहा था। और आर्टिकल नंबर 32 क्या है हमारा? राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ है, ठीक है। ये आर्टिकल हमारा ये बोलता है कि आप के साथ अगर आपका fundamental rights के साथ कोई भी हनन होता है तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, ठीक है। तो ये दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है। और अगर आपने हाई कोर्ट जाना हो तो आर्टिकल नंबर कौन से तहत के अंदर जाते हैं आप? आर्टिकल नंबर 226 के तहत आप हाई कोर्ट जा सकते हो, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के लिए आप आर्टिकल नंबर 32 का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यही इसमें इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसमें हमारे पास पांच टाइप की रीट्स होती है, ठीक है, रीट्स होती है फाइव टाइप्स की, जो कि हमारे को सुप्रीम कोर्ट अलाउड करता है, ठीक है। तो पहली रीट्स का नाम है दोस्तों हेबस कॉर्पस, आपको सिर्फ नाम याद होने चाहिए, मैंडेमस, ठीक है। तीसरी हमारे पास प्रोहिबिशन, ठीक है, तीसरी हमारे पास प्रोहिबिशन है, ठीक है। चौथी हमारे पास, अगर आपने दोस्तों इसमें याद करना हो तो आप इतना याद कर लेना कि हेबस कॉर्पस का मतलब है to have the body of, मेरे सामने उसकी बॉडी प्राप्त होनी चाहिए। मैंडेमस का मतलब है उसको कमांड दी जाती है कि आप इसके एक्शन लो इस पर, ठीक है। टी टू फॉरबिड, ठीक है, प्रोहिबिशन का अगला कॉन्सेप्ट क्या है दोस्तों? टू फॉरबिड, ये आप याद कर सकते हो, ठीक है। ये सर्टोरी, ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, टू बी सर्टिफाइड और टू बी इन्फॉर्म्ड। और लास्ट रीट्स हमारे पास क्वी वारंटो, ठीक है, बाय what authority और वारंट्स, ठीक है। तो ये पांचों रीट्स आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है। Habeas corpus, mandamus, habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari और क्वी वारंटो, ये पांचों रीट्स आप याद कर लेना। ये कौन से आर्टिकल नंबर के तहत आती है? आर्टिकल नंबर 32 के अंदर ये आती है, ठीक है। तो डॉक्टर अंबेडकर ने इसको heart and soul of the constitution भी बोला था कि अगर आपके कभी भी आपका fundamental rights का हनन होता है तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो आर्टिकल नंबर 32 के अंदर, ठीक है। तो ये इसमें इम्पोर्टेंट था। तो दोस्तों हमने सारे fundamental rights ख़त्म कर दिए। तो आपको दोस्तों आपने देखा होगा कि आर्टिकल नंबर fundamental rights कहाँ से कहाँ तक होते हैं? आर्टिकल नंबर 12 से लेके 35 तक होते हैं। आर्टिकल नंबर 12 से लेके 35 तक तो रहते हैं हमारे fundamental rights, ठीक है। तो मैंने स्टार्ट दोस्तों 14 से ही आपको करवाए थे और कहाँ तक ख़त्म किए? 32 तक ख़त्म किए, ठीक है। इसमें ना मैंने आपको ट्वेल्थ बताया, ना थर्टीन्थ बताया, ना थर्टी थ्री बताया, ना थर्टी फोर बताया, ना थर्टी फाइव बताया, ठीक है। ट्वेल्व और थर्टीन्थ में दोस्तों इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इसमें स्टेट की डेफिनेशन के बारे में हमें बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आपका thirty three, thirty four, thirty five, ये भी आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं, पर थर्टी थ्री मैं बता दूं कि कुछ आर्म्ड फोर्स जैसे पुलिस वगैरह हो गई, ठीक है, उनके लिए हमारे fundamental rights क्या हो जाते हैं, कुछ ख़त्म हो जाते हैं उनके, ठीक है।
तो ये हमारा आर्टिकल नंबर थर्टी थ्री में आता है और आर्टिकल नंबर थर्टी टू में हमारे पास मार्शल लॉ का भी लगता है। तो ये आर्टिकल नंबर थर्टी फोर के तहत लगता है। आर्टिकल नंबर थर्टी फाइव के तहत है इफेक्टिंग सर्टेन fundamental rights. अगर fundamental rights में कभी चेंज लाना हो तो इसमें कौन इसमें चेंज ला सकता है, तो आर्टिकल नंबर थर्टी फाइव के अंडर ही है, ठीक है। तो ये इतने आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके paper of point of view से आपको इतना पता होना चाहिए कि हमारे सिक्स fundamental rights है, जो सेवन्थ fundamental rights है वो हमारा राइट टू प्रॉपर्टी कट गया है, ठीक है। कौन सी अमेंडमेंट में वो कटा है आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सिक्स fundamental rights कौन कौन से, पहला हमारा राइट टू इक्वालिटी, पहला कौन सा हमारा right to equality, right to equality हमारा पहला है, ठीक है। राइट टू इक्वालिटी कहाँ से कहाँ तक है, चौदह से लेके अठारह तक है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास दोस्तों second fundamental rights, right to freedom, right to freedom, ठीक है। राइट टू फ्रीडम कहाँ से कहाँ तक है, उन्नीस से लेके बाईस तक है, जिसमें इक्कीस ए हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें राइट टू एजुकेशन की बात की गई है, ठीक है। कौन से अमेंडमेंट में की थी दोस्तों, ये की थी एट्टी सिक्स अमेंडमेंट दो हज़ार दो में, ठीक है। लागू कब हुई दोस्तों, दो हज़ार दस में, एक अप्रैल दो हज़ार दस में ये लागू हुई थी, ठीक है। तीसरा हमारे पास fundamental rights है दोस्तों, तीसरा हमारे पास कौन सा है, right against exploitation, right against exploitation, ठीक है। ये दोस्तों कौन से आर्टिकल नंबर तेईस से लेके आर्टिकल नंबर तेईस से लेके चौबीस के बीच दो आर्टिकल इसमें आते थे। दो क्या आता था कि हम पहला आता था दोस्तों prohibition of traffic in human being and force labour, ठीक है। आप कभी भी किसी से क्या बोलते हैं, आप ह्यूमन बीइंग की कभी भी ट्रैफिक नहीं कर सकते, मतलब बेच बचाव नहीं कर सकते। जैसे कोई भी सामान खरीदते उसको बेचते खरीदते बेचते, ठीक है, वैसे आप आदमियों को बेच या खरीद नहीं सकते, ठीक है। ये आर्टिकल नंबर ट्वेंटी थ्री बोलता हमारा, ठीक है। और आप किसी से भी फोर्स लेबर नहीं करवा सकते, ज़बरदस्ती आप किसी से काम नहीं करवा सकते, ठीक है। उसको डराया धमकाया आप काम करवा रहे हो, तो ये भी आर्टिकल नंबर ट्वेंटी थ्री में आता है। आर्टिकल नंबर ट्वेंटी फोर था दोस्तों आपके कि चिल्ड्रन जो फैक्ट्रीज वगैरह में काम करते हैं, ठीक है, उन चिल्ड्रन से कभी भी फैक्ट्रीज वगैरह में काम नहीं करा सकते चौदह से अठारह साल तक के बच्चों तक, बच्चों से, ठीक है। नेक्स्ट आपका दोस्तों right to freedom of religion, right to freedom of right to freedom of religion, R E L I G I O N, ठीक है दोस्तों, राइटिंग थोड़ी सी ऐसी है, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर कौन से कहाँ तक था, आर्टिकल नंबर पच्चीस से लेके अट्ठाईस तक था, right to freedom of religion, ठीक है। अगला था दोस्तों culture and educational rights, culture and educational rights, ठीक है। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स हमारे कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों, उनतीस से लेके तीस तक, ठीक है। आपको इतना ही पता होना चाहिए। इकतीसवां दोस्तों हमारा आर्टिकल डिलीट हो गया था, राइट टू प्रॉपर्टी था। बत्तीसवां दोस्तों राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर क्या था, पांच रिट्स थी। पांच रिट्स कौन सी, habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari और क्वी वारंटो, ठीक है।
और दोस्तों इसमें हार्ट एंड सोल किसने बोला था? इसको डॉक्टर अंबेडकर ने बोला था। यही हमारे पास इससे इंपॉर्टेंट था। इससे दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट था आपका कि हमारे fundamental rights कहाँ से लिए दोस्तों? यूएसए से लिए, ठीक है। पार्ट नंबर कहाँ से कहाँ तक था? पार्ट नंबर थ्री में आर्टिकल नंबर कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों? बारह से लेके पैंतीस तक। ये वाला दोस्तों बहुत वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Fundamental rights article number twelve से स्टार्ट होते हैं और कहाँ तक खत्म होते हैं? थर्टी फाइव तक खत्म होते हैं, ठीक है। और यूएसए से लिए हमने, यूएसए से कहाँ से लिए? बिल ऑफ राइट्स से लिए, ठीक है। यही दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट था। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी तो कमेंट बॉक्स में एक छोटा सा दिल ज़रूर रिएक्ट करना। मैं अपनी हर वीडियोस में बोलता हूँ, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो एक छोटा सा दिल ज़रूर रिएक्ट किया करो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो इससे हमारे को पता चलता है कि आपको समझ भी आ रहा है और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल भी रही होगी, ठीक है। एक छोटा सा कमेंट ही तो है दोस्तों, आप आई होप आप ज़रूर करेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आती होगी, ठीक है। तो thanks for watching this video.